तो ये होता है एक सिक्स स्क्रीन सेटअप। लेकिन आप हर कोई ये सिक्स स्क्रीन सेटअप या four screen setup, five screen setup, twenty screen, जितने बड़े बड़े सेटअप अफोर्ड नहीं कर सकता है, क्योंकि सारे लोग Beginners हैं। चलो अब मैं आपको Trading Setup बिल्डअप करके दिखाता हूँ। मेरे को निफ्टी ऑब्जर्व करना है, उसके साथ साथ मेरे वॉच लिस्ट में क्या होना चाहिए। आप जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर Beginners के लिए और खासकर उन लोगों के लिए जो भाई मोबाइल से ट्रेडिंग करते हैं। क्यों? क्योंकि आज का मेरा टॉपिक है बेस्ट Trading Setup. आज के इस वीडियो में मैं पहले आपको वो पॉइंट्स बताऊंगा कि अब जब आप चार्ट देख रहे हो, जब मार्केट ओपन होता है तो आपको क्या-क्या चार्ट देखने चाहिए, कौन-कौन से की पॉइंट्स हैं जो आपको ऑब्जर्व करना है ड्यूरिंग लाइव मार्केट। फिर मैं उसके साथ-साथ आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना टू स्क्रीन का जो Trading Setup है वो बिल्ड कर सकते हो, उसमें आपको कौन-कौन से चार्ट कौन से स्क्रीन पे देखना चाहिए। और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है खासकर उन Beginners के लिए। तो पहले ही आप इस वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि बाद में आपको क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग ये सोचते हैं, ये देखते हैं कि यार मोबाइल से ट्रेडिंग होती है, मोबाइल से ट्रेडिंग किया जाता है, मोबाइल से ट्रेडिंग करते हैं हम। मेरे को देखा होगा आपने कि मोबाइल से ही ट्रेडिंग करता है, कहीं भी चलते फिरते ट्रेड कर लेता है। ऐसा नहीं है। अगर मोबाइल से ही ट्रेड करना होता तो मैं अपना मल्टीपल स्क्रीन का सेटअप बिल्ड करके नहीं रखता, ठीक है। तो इन मल्टीपल स्क्रीन सेटअप का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस इम्पोर्टेंस है ट्रेडिंग के अंदर और बहुत ज़्यादा काम आता है। मोबाइल से सिर्फ ट्रेड को पंच किया जाता है, बाय और सेल, लेकिन आप ट्रेड को, मार्केट को ऑब्जर्व सिर्फ एक छोटे से मोबाइल से बिल्कुल भी नहीं कर सकते। इसीलिए आप लोगों के पास बजट कम होगा, पैसा कम होगा, मुझे पता है, इसीलिए मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया, क्योंकि आप ये सोचते हो कि कैपिटल कम है तो फ़ोन से ही ट्रेड कर लेते हैं, जहाँ पर आप अपना कैपिटल को रिस्क पर दे रहे हो। तो उस रिस्क को बचाने के लिए मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल पॉइंट्स शेयर करने वाला हूँ। साथ साथ एक बेसिक सा सेटअप आप कैसे बिल्डअप कर सकते हो अपना आ, कम बजट में, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है। तो बने रहो पूरे वीडियो में, ठीक है। तो best trading setup, best trading setup इसलिए मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि आपने देखा होगा मल्टीपल स्क्रीन जब आप मार्केट में देखते हो, सभी को देखते हो तो सबके पास एक स्क्रीन पे इतने सारे एक स्क्रीन होती है, उसमें अलग अलग टाइप के चार्ट खुले रहते हैं, ठीक है। ये सिक्स स्क्रीन सेटअप हो गया। आप इसको मतलब ये एक स्क्रीन होगा, लेकिन इसमें भी मैं छः तरीके छः चार्ट देख रहा हूँ, तो मेरे लिए ये सिक्स स्क्रीन सेटअप ही हो गया, ठीक है, लेकिन है एक स्क्रीन। तो आप अब ये सोचते हो कि यार जो बड़े बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर हैं या इतने बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं जो भी ट्रेडिंग करता है, क्या तभी ये प्रॉफिटेबल है कि इतने बड़े बड़े स्क्रीन्स यूज़ कर रहे हैं? कहीं ना कहीं इसका सवाल, इसका आंसर है हाँ, इसीलिए भी हैं। ऐसा नहीं कि इसी की वजह से ही है, लेकिन इसीलिए भी वो प्रॉफिटेबल हैं क्योंकि वो ऑब्जर्व काफ़ी पॉइंट्स करते हैं। आप क्या कर रहे हो, आप अगर एक चार्ट खोले फ़ोन में, आप किसका चार्ट खोले हो, निफ्टी का, ठीक है। आप निफ्टी फिफ्टी का आप एक चार्ट ऑब्जर्व कर दो, लेकिन अगर कोई प्रोफेशनल ट्रेडर है वो निफ्टी तो ऑब्जर्व कर रहा है, उसके साथ साथ वो क्या करेगा, वो वहाँ पे रिलायंस ऑब्जर्व करेगा, या वहाँ पे टीसीएस को भी ऑब्जर्व करेगा, वो आईसीआईसीआई बैंक को भी ऑब्जर्व करेगा, वो एचडीएफसी को भी करेगा, है ना। क्यों? क्योंकि वो सारे के सारे वेटेज रखते हैं किसमें, एक निफ्टी के अंदर। तो जब वो उसके कंपोनेंट्स मूव करेंगे, सारे कंपोनेंट्स एक डायरेक्शन हमें दिखाएंगे, तभी तो निफ्टी हमें बताएगा कि यार एग्जैक्टली निफ्टी कहाँ जाने वाला है, इसीलिए वो उनका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये होता है एक सिक्स स्क्रीन सेटअप। लेकिन आप हर कोई ये सिक्स स्क्रीन सेटअप या four screen setup, five screen setup, twenty screen, जितने बड़े बड़े सेटअप अफोर्ड नहीं कर सकता है, क्योंकि सारे लोग Beginners हैं। तो वो कैसे अपना सेटअप बिल्डअप करे, मेन क्वेश्चन ये आता है। लेकिन ऐसा सेटअप बिल्डअप करने से पहले क्या ऑब्जर्व करना होता है? आप लाइव मार्केट में जब आप बैठ रहे हो सेटअप पे, आप फ़ोन अपना फ़ोन में आपका कोई भी आपका ब्रोकर ऐप है, ब्रोकर का जिस पर भी आप ट्रेड कर रहे हो, आप सिर्फ उसी को देखते रहते हो, उसी इंडिविजुअल चार्ट को, उसी इंडिविजुअल प्रीमियम को। ऐसा नहीं होता है, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं जो आपको लाइव मार्केट में देखने होते हैं। तो इन पॉइंट्स को आप नोट करके रख लो कि आपको लाइव मार्केट में क्या क्या चीज़ देखना होता है। जो कि मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप किससे करते हो, एक मोबाइल फ़ोन से। क्या आप मोबाइल फ़ोन से इतना सब कुछ देख सकते हो? नहीं, इसीलिए ट्रेडिंग में आपकी मिस्टेक होती है। पहला है स्पॉट चार्ट। जिस पर्टिकुलर इंडेक्स को आप ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, उस इंडेक्स का आपको चार्ट देखना है क्योंकि प्रायोरिटी है। फिर आता है प्रीमियम। आप स्पॉट चार्ट, आप इंडेक्स का चार्ट को तो देख रहे हो, लेकिन अगर आप प्रीमियम के चार्ट को नहीं देख रहे हो तो आप कैसे पैसा बनाओगे? क्योंकि मैक्सिमम जो आपका पैसा जा रहा है वो प्रीमियम के चार्ट में जा रहा है, प्रीमियम पे पैसा लग रहा है, स्पॉट चार्ट पर नहीं लग रहा है, ठीक है। तो प्रीमियम का चार्ट ऑब्जर्व करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, खासकर ऑप्शन बायर के लिए। फिर आ जाता है आपका ऑप्शन चेन। ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो, ऑप्शन बाइंग करते हो, तो ऑप्शन चेन किसका डाटा देता है आपको? एक सेलर का डाटा देता है। तो ऑप्शन चेन देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि ऑप्शन सेलर जो है वो आपका अपोनेंट है, तो आपको अपनी दुश्मन की लोकेशन, वो कहाँ बैठा हुआ है, किस जगह को शॉर्ट करके बैठा हुआ है, देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इंपॉर्टेंट लेवल इससे फाइंड आउट हो जाते हैं, ठीक है। और चेंज इन ओआई, इंट्राडे के अंदर चेंज इन ओआई कितना आ रहा है, कितने लोग ऑप्शन सेलर अपनी पोजीशन काट रहे हैं, कितने लोग बिल्डअप कर रहे हैं, वो सब इससे समझ में आ जाता है। फिर आते हैं सेक्टोरियल फ्लो। अब कौन सा सेक्टर सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। अगर आईटी सेक्टर स्ट्रॉन्ग है, फार्मा सेक्टर स्ट्रॉन्ग है, कहीं ना कहीं फार्मा को हेज किया जा रहा है, है ना, मार्केट नीचे आ सकता है, ऐसी प्रोबेबिलिटीज है। बैंकिंग सेक्टर स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, इट मीन्स बैंक निफ्टी बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है। आईटी सेक्टर स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, इट मीन्स निफ्टी चढ़ सकता है। तो किससे पता चलता है हमें? सेक्टोरियल फ्लो से, लाइव मार्केट है। फिर आता है वेटेज स्टॉक्स। अब वेटेज स्टॉक्स मैंने जो स्टार्टिंग में आपको बताया था कि अगर मैं निफ्टी देख रहा हूँ तो उसके साथ साथ उसके पाँच से छः कंपोनेंट्स देख रहा हूँ, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखते हैं निफ्टी के अंदर, ठीक है। तो इसीलिए वेटेज स्टॉक्स को भी आपको देखना जरूरी है, ओके। तो वेटेज स्टॉक्स हो सकता है काफ़ी लोग नहीं देख पाएंगे, क्योंकि मैं जो टू स्क्रीन सेटअप आपको आपके साथ अभी यहाँ लाइव में बिल्डअप करके आपको दिखाऊंगा, उसमें हो सकता है आप वेटेज स्टॉक्स को प्रायोरिटी ना दो, लेकिन जो आपके जो पहले के मैंने चार पॉइंट लिखे हुए हैं इसको प्रायोरिटी आपको देखना देना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आप आ, क्या बोलते हैं एक अपना Trading Setup बिल्डअप करें और लाइव मार्केट में ट्रेड करो, क्योंकि फ़ोन से ट्रेड करना ईजी है। फ़ोन से सिर्फ और सिर्फ phone buy and sell execute करने के लिए होता है, आपके जो ब्रोकर होता है ब्रोकर ऐप में, ठीक है। आप इसको पर्टिकुलर से फ़ोन को ही ट्रेडिंग का सेटअप मत समझना, क्योंकि आपको, आप इतनी सारी चीज़ें सिर्फ एक फ़ोन से नहीं देख सकते। दूसरा, काफ़ी लोग यहाँ पे एक आ, आपके साथ एक वो भी शेयर करता हूँ कि मार्केट में एक रियलिटी क्या है। काफ़ी लोग क्या है, फ्री में, फ्री में हर किसी को बहुत कुछ पसंद है, तो लोगों को लगता है कि ट्रेडिंग व्यू आपको फ्री में दे रहा है चार्ट, है ना। साथ के सारे लोग अपने ब्रोकर का चार्ट छोड़ के ट्रेडिंग व्यू पर चार्ट देखते हैं। भाई जो ट्रेडिंग व्यू अगर आप ले रहे हो ना, ट्रेडिंग व्यू पर अगर आप चार्ट देख रहे हो, तो अगर आपके जेब में पैसा है उसका प्रीमियम देने के लिए, तभी आप ट्रेडिंग व्यू पर चार्ट देखो, क्योंकि ट्रेडिंग व्यू पर जो ऑन मतलब लाइव चार्ट, जो एक्यूरेट चार्ट देता है वो प्रीमियम वालों को ही देता है, प्रीमियम को ही दिखता है। अदरवाइज जो आपको फ्री में जो चार्ट दिखता है ना, वो फाइव सेकंड का डिले देता है। तो आप ट्रेडिंग व्यू पर अगर चार्ट देख रहे हो तो काफ़ी सारे ऑफर जो ब्रोकर्स है आपको ट्रेडिंग व्यू का चार्ट ऑफर करते हैं अपने प्लेटफॉर्म पर, जैसे कि धन, फायर्स और ऐसी एक दो ब्रोकर और हैं, तो उनके ब्रोकर के साथ आप जो चार्ट है ब्रोकर के ऐप पे ही देखें, ऐसे इंडिविजुअल ट्रेडिंग व्यू पर मत देखें, आप फंस सकते हो, ठीक है। तो चलो अब मैं आपको Trading Setup बिल्डअप करके दिखाता हूँ। सो गाइस, चाय की चुस्कियों के साथ मैंने आपके लिए एक सेटअप बिल्डअप करके रख दिया। आप देखोगे एक लैपटॉप है, एक स्क्रीन है, ओके। तो लैपटॉप मेरे पास जो अभी है ये एम टू है, ठीक है, एप्पल का। तो हर किसी का ये इतना बजट नहीं होता है, है ना। तो अगर आपको ट्रेड ट्रेडिंग के लिए लैपटॉप लेना है, कोई भी अभी जो रिसेंट नए लैपटॉप्स लॉन्च हो रहे हैं, अच्छा प्रोसेसर है उनके अंदर, और पच्चीस तीस पैंतीस हज़ार के रेंज में आपको एक बजट फ्रेंडली लैपटॉप मिल जाएगा। आप लो लैपटॉप लेके ही आप ट्रेड करो, एटलीस्ट आपके पास एक सेटअप रहेगा। आज रोज़ सुबह उठ के सिस्टम पर बैठोगे, आप लैपटॉप खोल के काम करोगे, इट मीन्स आप प्रोफेशनली थोड़ा सा कुछ काम कर रहे हो, तो रिटर्न्स भी उसके चांसेस होंगे कि आपको अच्छे मिलेंगे। फिर मैंने यहाँ पर उसके साथ एक कनेक्ट कर दिया है, एक स्क्रीन कनेक्ट कर दिया है, ठीक है, और वो केबल के साथ कनेक्ट हो गया है, एच डी एम आई वगैरह से कनेक्ट हो जाते हैं। ये तो मैकबुक है तो इसमें एक अलग से वो लगा रखा है मैंने, ओके। तो अब मेन बात आती है कि आपको ऑब्जर्व क्या करना है, वो सब तो ठीक है, लेकिन अभी मैं जैसे आप अब मेरी स्क्रीन पर आ जाओ, ओके, ट्रेड में पंचअप करूँगा अपने फ़ोन से, ओके, लेकिन मैं ट्रेड ऑब्जर्व करने के लिए मैंने जैसे मेरा अकाउंट धन पे है, तो मैंने भी धन पे अपना अकाउंट ओपन कर लिया है, है ना। तो मैंने यहाँ पे क्या लगा रखा है, पहली चीज़ आती है कि मैं चार्ट ट्रेड करता हूँ निफ्टी में, तो मेरे पास मेन चार्ट निफ्टी का है, मेरे को निफ्टी ऑब्जर्व करना है। उसके साथ साथ मेरा वॉच लिस्ट में क्या होना चाहिए, आप इसको इसको इग्नोर करना, आप ये देखो बस मेरे पास एक क्या है, इंडिया विक्स रखा हुआ है, है ना। ये इंडिया विक्स को देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सेंसेक्स है, निफ्टी मिड कैप है, निफ्टी फिफ्टी है, निफ्टी बैंक निफ्टी है, फिर निफ्टी है, और यहाँ पर एक और इंडेक्स आप ऐड कर सकते हो जो कि है निफ्टी आईटी, ठीक है। तो ये इंडेक्स आपके वॉच लिस्ट में आना चाहिए पहला। दूसरी, आप एक वॉच लिस्ट बनाओगे अपनी, जहाँ पर आपको कुछ निफ्टी फिफ्टी का, क्योंकि मेरा मेन इंडेक्स निफ्टी में ट्रेड कर रहा हूँ तो उसके कंपोनेंट्स को आपको वॉच करना है। ICICI bank, Infosys, T C S, Tata consecutive consultancy service, T C S कहते हैं, एच डी एफ सी बैंक और रिलायंस इंडस्ट्रीज, ये मोस्ट वेटेज इनका जो निफ्टी में है, इसलिए मैंने यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे इस चार्ट को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, ओके। अब मेरा जो दूसरी स्क्रीन है, दूसरी स्क्रीन पर हमने क्या किया है, अभी प्राइस चल रहा है, अगर आप यहाँ पर देखोगे उन्नीस हज़ार सात सौ अट्ठासी के आसपास प्राइस चला। तो एट द मनी अराउंड ये है हमारे पास उन्नीस हज़ार सात सौ पचास का जो अभी स्ट्राइक प्राइस है एट द मनी है। तो मैंने एक यहाँ पर स्क्रीन पे क्या लगा रखा है, उन्नीस हज़ार सात सौ पचास की कॉल एंड इधर क्या लगा रखी है, उन्नीस हज़ार सात सौ पचास की पुट। क्यों? क्योंकि अगर मैं यहाँ पर ट्रेड करने के लिए चार्ट को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, इस जगह पर ट्रेड अगर मुझे करना है और चार्ट ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो मेरे को अगर यहाँ कोई मूवमेंट दिख रहा है तो उसके ऑप्शंस के अंदर, प्रीमियम के अंदर मूवमेंट दिखना चाहिए, तभी मैं ट्रेड में जाऊँगा, अदरवाइज मैं नहीं जाऊँगा, वो ट्रैप हो सकता है। दूसरा, अब लोग कहेंगे कि मैंने आपको बताया था, दूसरा आपने ऑब्जर्व करना ओपन इंटरेस्ट। ओपन इंटरेस्ट के लिए आप ऑप्स्ट्रा यूज़ कर सकते हैं, फ्री है सारा, किसी भी टाइप का ऐसा मैं आपको यहाँ पर प्रमोट नहीं कर रहा, फ्री है, तो आप ऑप्स्ट्रा यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चाहे आप एनएसई की वेबसाइट पे देखेंगे वहाँ पर थोड़ा सा आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर आपको प्रीमियम समझ में आ जाएगा कि यार किस स्ट्राइक प्राइस पर कितना ओ आई बिल्डअप हो रखा है। उन्नीस हज़ार आठ सौ की स्ट्राइक प्राइस पर कॉल और पुट दोनों के दोनों ज़बरदस्त बैठे हुए हैं, देखो, ठीक है। तो ओ आई यहाँ पर दिख रहा है कि ये कॉल साइड में ज़बरदस्त ओ आई है, पुट साइड में थोड़ा सा कम है, और उन्नीस हज़ार आठ सौ के लेवल पर दोनों कॉल पुट दोनों शॉर्ट करके बैठे हुए हैं, ठीक है। ये इससे किससे पता चल रहा है, ऑप्शन चेन अगर मुझे देखनी है तो ओपन इंटरेस्ट देख रहा हूँ किससे, ऑप्स्ट्रा से। फिर मैं आ जाता हूँ, मैंने आपको एक और पॉइंट बताया था सेक्टोरियल फ्लो, है ना, कि सेक्टर कौन सा मजबूत है। तो अभी तो लाइव मार्केट में मैं इस अगर इस पर जाऊँगा तो मैं वन डे में करूँगा तो मुझे लाइव मार्केट में दिख जाएगा। अब ये साइट कौन सी, इस, इसका है इंट्राडे स्क्रीनर, आप इसको देख लेना सही से, ये सर्च करके आपको सेक्टोरियल फ्लो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं लास्ट सेवन डेज़ का देख रहा हूँ क्योंकि अभी लाइव मार्केट है नहीं, तो वो ये लाइव मार्केट का दिखा देता है। सेवन डेज़ का देख रहा हूँ तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है लास्ट सेवन डेज़ का कंस्ट्रक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग है और सबसे जो वीक है पी एस यू बैंक से, है ना, सबसे ज़्यादा वीक चल रहा है। तो सेक्टोरियल फ्लो, ठीक है। तो इसीलिए अगर यहाँ पे पी एस यू बैंक सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे तो बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं होल्ड करेगा, बैंक निफ्टी बहुत स्ट्रॉन्ग दिखेगा। तो इसीलिए सेक्टोरियल फ्लो यहाँ पर देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और इस यही चीज़ आपके लाइव मार्केट जब आप चार्ट देख रहे हो तो ये आपके स्क्रीन पर खुले हुए होने चाहिए कि जब भी आप यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट देखो, यहाँ पर आप अपना ऑप्शन दोनों देखो कि एट द मनी की कॉल या पुट, ठीक है। उसके साथ साथ आप सेक्टोरियल फ्लो, ये तीन से चार चीज़ें आपको ऑब्जर्व करके रखना है। और यहाँ पर आपका स्पॉट चार्ट। और आप आते हैं ट्रेड पे। अब आप लोगों ने देखा होगा कि यार मैं तो कहीं पे भी चलते फिरते ट्रेड करता हूँ, मैं स्कैल्प करता हूँ, ठीक है। स्कैल्पिंग के लिए मुझे मोमेंटम का वेट होता है, मैं यहाँ से भी ऑप्शन के चार्ट पे मोमेंटम ही देखता हूँ। अगर मुझे ऑप्शन के चार्ट में स्पॉट चार्ट से मैच करता मोमेंटम दिख रहा है, इट मीन्स मैं वहाँ पे स्कैल्पिंग करने के लिए जाऊँगा। मैं सिर्फ बाय और सेल कर रहा हूँ फ़ोन से। फ़ोन का मतलब ये नहीं कि यार फ़ोन पर सब कुछ मैं इसी पर देख रहा हूँ। अगर मैं फ़ोन से ही करता तो मैं इतना बड़ा अपना सेटअप बिल्डअप नहीं करता, उसकी रिक्वायरमेंट होती है और मैं बहुत कुछ ऑब्जर्व करता हूँ, स्टॉक्स ऑब्जर्व करता हूँ, मैं अपना जो भी मैं जिस तरीके का मेरा पोर्टफोलियो चल रहा है उसको ऑब्जर्व करता हूँ, तो इसलिए उसका रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो ये है एक आपका बेसिक सा सेटअप, आप इजीली इसको अपने लिए बना के रख सकते हो, ठीक है, जिसमें एक आपका एक लैपटॉप आ जाता है, एक छोटा सा स्क्रीन। आप बात करेंगे स्क्रीन के, ये तो थ्री सिक्सटी डिग्री घूम जाता है, ये पच्चीस तीस हज़ार के आसपास का है, ओके। आपको आठ हज़ार बारह हज़ार की रेंज में बहुत अच्छा एक स्क्रीन मिल जाएगा जिसको आप लैपटॉप से कनेक्ट कर सकते हो। तो ये है Beginners के लिए एक बेसिक सा सेटअप। Beginners क्या प्रोफेशनल, अगर जो काफ़ी टाइम मार्केट में टाइम स्पेंड करने के बाद, मैं तो फ़ोन से भी अपना ट्रेड कर लेता हूँ, लेकिन जो प्रोफेशनल है वो, वो भी इसमें कर लेगा क्योंकि उसको तो आदत है ना, वो तो मोमेंटम पकड़ना जानता है। लेकिन आप स्टार्टिंग में अगर आप सही प्रोसेस फॉलो नहीं करोगे तो आप कैसे एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे। इसीलिए मैं इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया। आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो कि कैसे एक अच्छा Trading Setup बिल्ड किया जा सकता है, कैसे करना चाहिए और हमें क्या क्या देखना चाहिए, ये चीज़ आप ऑब्जर्व करो। यहाँ पर निफ्टी, मैंने निफ्टी का चार्ट इसलिए दिखाया क्योंकि आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करो भाई, बैंक निफ्टी में बर्बाद हो जाएगा भाई। मैं खुद जब बैंक निफ्टी नहीं करता तो भाई आपको मैं क्यों कहूँगा बैंक निफ्टी करने को, क्योंकि बैंक निफ्टी ख़त्म कर देता है यहाँ पर। और लॉट साइज आप देखो पंद्रह का, जिसके पास है नहीं वो भी आ जाओ कहता है बैंक निफ्टी ट्रेड करने के लिए। तो बैंक निफ्टी से भाई जितना दूर रहोगे उतना सही है, और ज़्यादा एक्सपायरीज को ट्रेड मत करो, एक से दो एक्सपायरी पर फोकस करो, बाकी स्टॉक्स में आप ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आज की वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। मैंने आपको वो चीज़ शेयर किया जो मैं आपको चाहता था कि यार आपको एटलीस्ट ये पता होना चाहिए, जितने लोग मेरे को देखते हैं, ट्रेडिंग सीख रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो अगर वीडियो पसंद आए, आपको सीखने को मिला, मेक श्योर आप एक लाइक बटन जरूर दबाए ना। बाकी ये वीडियो शेयर कर दो उन दोस्तों के साथ जो फ़ोन वोन से ट्रेड करते हैं, ट्रेडिंग अभी स्टार्ट कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। बाकी मिलता हूँ एक और ऐसी लर्निंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।